भारतीय जनता पार्टी इतनी बुरी तरह से बौखला गई है कि वो अब अपनी साजिशों से ऊपर उठकर, अपने षड्यंत्रों से ऊपर उठकर हत्या के मंसूबे बनाने लगी है।
और बातें पता चलती है कि उस जगह से जिनको टिकट दिया गया आम आदमी पार्टी के द्वारा, वो पैसे पर टिकट बेच दिया गया।
जनता के भरोसे की राजनीति है, इसलिए भारतीय जनता पार्टी अब अपने निम्नतम स्तर पर उतर के उनकी हत्या कराने की साजिश कर रही है और हम इसको लेके पुलिस और चुनाव आयोग दोनों के पास जाएंगे।
दिल्ली निगम चुनाव से पहले BJP और आप का सियासी घमासान हर दिन एक नया मोड़ लेता जा रहा है। मनोज तिवारी और मनीष सिसोदिया की जुबानी जंग ने सियासी गलियारों का पारा गरमा दिया है, लेकिन इसी बीच मनोज तिवारी के एक बयान पर बवाल मचा है। अब आपको बताते हैं इस बयान और बवाल की इनसाइड स्टोरी। नमस्कार, आप देख रहे हैं TV9 Punjab-Himachal और मैं हूं आपके साथ कृतिका चावला। ये मामला आम आदमी पार्टी ट्रेड विंग दिल्ली के सचिव संदीप भारद्वाज की आत्महत्या से जुड़ा है। भारद्वाज ने दो दिन पहले अपने आवास पर आत्महत्या कर ली। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक भारद्वाज को उनका एक दोस्त कुकरेजा अस्पताल लेकर गया, लेकिन तब तक संदीप की मौत हो चुकी थी। वे राजौरी गार्डन में भारद्वाज मार्बल्स के मालिक थे। भाजपा ने संदीप की हत्या की आशंका जताई। दिल्ली पुलिस इसकी जांच कर रही है। वहीं इसको लेकर भाजपा सांसद मनोज तिवारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि मेरे हिसाब से संदीप भारद्वाज ने आत्महत्या नहीं की, बल्कि उनकी हत्या हुई है। उन्होंने कहा कि वे टिकट के दावेदार थे, लेकिन जिस तरह के सबूत सामने आ रहे हैं, ये किसी भी तरीके की आत्महत्या नहीं लग रही है। वे जिस सीट से चुनाव लड़ने वाले थे, उस टिकट को बेच दिया गया। बकौल तिवारी, आत्महत्या के लिए मजबूर करना भी आत्महत्या के समान होता है। तिवारी के इस आरोप को दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने खारिज करते हुए कहा कि ये बहुत दुखद है, वे मेरे भी करीबी थे और ट्रेड यूनियन में उनकी अहम भूमिका थी।
एक व्यक्ति जो आम आदमी पार्टी से जिनको टिकट मिलने का सारा भरोसा दिया जा चुका था, जो आम आदमी पार्टी के फाउंडेशन के मेंबर हैं, वो आत्महत्या कर लिए हैं। और बातें पता चलती है कि उस जगह से जिनको टिकट दिया गया आम आदमी पार्टी के द्वारा, वो पैसे पर टिकट बेच दिया गया। और ऐसी स्थिति में संदीप भारद्वाज नाम के व्यक्ति इस आघात को सहन नहीं कर पाए और वो आत्महत्या कर लिए।
सिसोदिया ने कहा कि इस तरह से इसे टिकट से नहीं जोड़ सकते, ये गलत कर रहे हैं। आरोपों से घिरे सिसोदिया ने केजरीवाल की सुरक्षा मसले को लेकर भी मनोज तिवारी पर जमकर निशाना साधा और कहा कि ये एक तरह से मनोज तिवारी ने अरविंद केजरीवाल को धमकी दी है, जिससे साफ होता है कि भाजपा अरविंद केजरीवाल की हत्या करने की साजिश कर रही है। उन्होंने कहा कि हम इसकी शिकायत चुनाव आयोग में करेंगे और मामले में एफआईआर करवाएंगे और मनोज तिवारी की गिरफ्तारी की मांग करेंगे।
दिल्ली और गुजरात में जिस तरह का चुनावी माहौल बना हुआ है, MCD के चुनाव में और गुजरात विधानसभा के चुनाव में, उससे भारतीय जनता पार्टी इतनी बुरी तरह से बौखला गई है कि वो अब अपनी साजिशों से ऊपर उठकर, अपनी षड्यंत्रों से ऊपर उठकर हत्या के मंसूबे बनाने लगी है। इन्होंने इस चुनाव से पहले अरविंद केजरीवाल जी को बदनाम करने की खूब कोशिश की, तरह-तरह के बयान देकर, गाली गलौज करके खूब उनको मोरल डाउन करने से लेके उनको नीचे लाने की बहुत कोशिश की इन्होंने, लेकिन ये किसी भी कोशिश में कामयाब नहीं हुए। तो कल मनोज तिवारी जी ने एक तरह से धमकी दी है केजरीवाल जी को, और मनोज तिवारी जी की उस धमकी से ये साफ हो जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी अरविंद केजरीवाल जी की हत्या करने की साजिश कर रही है। जनता के भरोसे की राजनीति है, इसलिए भारतीय जनता पार्टी अब अपने निम्नतम स्तर पर उतर के उनकी हत्या कराने की साजिश कर रही है और हम इसको लेके पुलिस और चुनाव आयोग दोनों के पास जाएंगे।
ऐसे में सवाल उठता है कि क्या इतने कड़े सुरक्षा घेरे में चलने वाले सीएम केजरीवाल की कोई कैसे हत्या करवा सकता है, या फिर ये आरोप महज MCD चुनाव में इमोशनल कार्ड खेलने की कोशिश है। अब आपको बताते हैं कि केजरीवाल की सुरक्षा घेरे के बारे में। ध्यान रहे, अरविंद केजरीवाल देश के संभवतः इकलौते नेता होंगे जिनको दो जगह से Z+ सुरक्षा मिली हुई है। केंद्र सरकार ने उनको Z सुरक्षा दे रखी है तो मार्च 2022 में पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार बनने के बाद वहां से भी उनको Z+ सुरक्षा मिल गई। केजरीवाल दिल्ली में पूरे तामझाम के साथ चलते हैं, उनके लिए रूट लगता है, ट्रैफिक रोका जाता है और आगे पीछे गाड़ियों का काफिला चलता है। गुजरात भी वे पूरे तामझाम के साथ ही घूम रहे हैं। ऐसे में उनकी हत्या की साजिश कोई कैसे रच सकता है? आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और बाकी की अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहें TV9 Punjab-Himachal.